हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका DataFlair Python matplot library के इस फ्री कोर्स में, जहां पर हम लोगों ने मैटप्लॉट लाइब्रेरी के अलग-अलग ऑप्शंस अभी तक डिस्कस करे हैं। और अभी मैं आपको जो कॉन्सेप्ट बता के आ रहा हूं वो है फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है। यदि आपको एक्स एक्सिस की, वाई एक्सिस की या आपके टाइटल की, तो किस तरीके से हम फॉन्ट डिक्शनरी प्रॉपर्टी को यूज करेंगे और डिक्शनरी को यूज करके किस तरीके से हम फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं टाइटल का या एक्स एक्सिस का या वाई एक्सिस का। तो चलिए देखते हैं एक बार इसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन। मतलब ये भी आपका जो पार्ट है जहां पर हमने अभी मार्कर को डिस्कस किया है ना, मार्कर का फेस कलर क्या होता है, एज कलर क्या होता है, लाइंस के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये लाइन स्टाइल आप डिफरेंट फॉर्मेट में लेके आ सकते हैं, सॉलिड, डॉटेड, डैश डॉटेड, ठीक है। आपको मार्कर की साइज क्या रखना है, लाइन विड्थ कितनी रखना है, तो ये सब तो ऑप्शन हमने चेंज कर लिए हैं। लेकिन अब जो चेंज करना है वो ये चेंज करना है कि मुझे टाइटल का कलर चेंज करना है, फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है, या ये जो मैंने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस लिखा है, ठीक है, मुझे इनके कलर स्टाइल चेंज करना है। तो वेरी सिंपल, मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी इफ यू रिमेंबर कि ये जो एक्स लेबल फंक्शन है या जो वाई लेबल फंक्शन है या जो आपका टाइटल फंक्शन है, all this three function is having a common property called font dict. Basically it's a font direct dictionary, right. तो यहां पर आपको इसको डिक्शनरी फॉर्मेट में डिटेल uh, प्रोवाइड करनी है, जो भी हमने डिस्कस किया था कि सबसे पहले <clears throat> मुझे यहाँ पर एक डिक्शनरी क्रिएट करना है। तो फॉर फॉन्ट चेंज मैंने एक डिक्शनरी का ले लिया एफसी के नाम से फॉर फॉन्ट चेंज, और यहाँ पर हमने डिक्शनरी में तीन ऑप्शन इसको दिए हैं। फर्स्ट वन इज फैमिली, कि मुझे फॉन्ट फैमिली क्या रखना है, तो ये मैंने दे दिया सपोज, और आप चाहें तो फैमिली यहां से भी लेके आ सकते हैं। Suppose this is what the format font, ठीक है। यहां से आप अपनी फैमिली कोई भी, मान लो मैंने ले लिया टाइम्स न्यू रोमन, ठीक, तो ये टाइम्स न्यू रोमन हमने यहाँ से कॉपी कर लिया। यहाँ से कॉपी करने का एडवांटेज ये है कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, या क्योंकि अगर बाय चांस एक भी स्पेलिंग मिस्टेक हुई तो दैट फॉन्ट इफेक्ट वो आपको शो नहीं होगा। तो ये मैंने ले लिया family comma. Second one is size, हालांकि कोई सीक्वेंस नहीं है। साइज, साइज में मैंने दे दिया suppose this is twenty, and third हमने ले लिया यहाँ पे दिस वन इज कलर. तो कलर ऑप्शन हमने क्या दे दिया, कलर में मैंने दे दिया सपोज रेड फॉर आर. तो ये मैंने अपनी एक फॉन्ट फैमिली रेडी कर ली है, मतलब इट्स अ फॉन्ट चेंज के लिए हमने एक डिक्शनरी रेडी कर ली है। एंड सिंपली ये डिक्शनरी अगर मैं यहाँ पर दे देता हूँ, फॉन्ट डिक्ट प्रॉपर्टी को हमने असाइन कर दिया dictionary, because this font dict property या फॉन्ट डिक्शनरी प्रॉपर्टी जो है it required the value in the form of dictionary. तो ये हमने एक डिक्शनरी क्रिएट कर ली फॉन्ट को लेके, and let's see x axis पे इसका क्या इफेक्ट होता है। See this one, right. Similarly मैं इसी को वाई में भी असाइन कर देता हूं, तो यहां पर मुझे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जो है वो कुछ इस तरीके से चेंज होके मिल जाएंगे। ओके, कॉपी पेस्ट, See this one, this is x axis and this one is y axis. अब अगर आप चाहते हैं लाइन चार्ट भी आपको इसी फॉर्मेट में रखना है तो वेल एंड गुड, आप इसको यहाँ पर भी दे सकते हैं font dictionary properties equal to F C, right, so that all this three in same format. लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको लाइन चार्ट को थोड़ा सा चेंज करना है, so you will create an another dictionary for that. ठीक है, कि मैंने इसको 25 कर दिया और कलर मैंने इसको कर दिया मान लो ग्रीन, तो यहाँ पर मैं इसको एफ सी वन असाइन कर देता हूँ टाइटल को। So title is little bit okay, just moment, this is F C one, okay, and see this one, ये जो आपका टाइटल है this is in different colour and different style. तो क्या होता है, देखो मैं आपको डे वन से बोल रहा हूं कि हम जो मैटप्लॉट लाइब्रेरी को यूज कर रहे हैं वो डेटा विजुअलाइजेशन के लिए यूज कर रहे हैं, और विजुअलाइजेशन मतलब जितना प्रॉपर आपका कलर कोड होगा, जितनी प्रॉपर आपका स्टाइलिंग होगी, उतना इंपैक्ट आपके ग्राफ का बेटर रहेगा, राइट। तो इसीलिए आप सबसे पहले छोटे-छोटे से कॉन्सेप्ट समझें कि किस तरीके से हम लाइन कलर चेंज करेंगे, किस तरीके से एक्स एक्सिस वाई एक्सिस का कलर चेंज करेंगे, मार्कर क्या होता है, टाइटल कलर किस तरीके से चेंज होगा। So all these options are very important to design a graph, कि जब भी आप कोई ग्राफ बनाएंगे आपको उसको इंपैक्टफुल अगर बनाना है, so these are the options which is the best choice. तो थ्योरेटिकल मैंने आपको यह भी कॉन्सेप्ट समझाए, छोटे-छोटे से कॉन्सेप्ट है, राइट, और प्रैक्टिकली हमने इन कॉन्सेप्ट को देखा। तो आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है, और अगर समझ में आया है तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिए और बने रहिए इस कोर्स में, क्योंकि अभी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अभी हम देखने वाले हैं मैटप्लॉट लाइब्रेरी को लेके। जैसे हमने पांडास को डिटेल में पढ़ा है कि पांडास के हमने एक एक कॉन्सेप्ट को डिटेल में समझा है, वैसे ही मैं आपको मैटप्लॉट लाइब्रेरी के भी हर एक छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को हम डिस्कस करेंगे। बस बने रहना है और खुश रहना है, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care, bye bye. और जो मैं आपको बता रहा हूं प्लीज आप इसके प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन को खुद से करके देखिए, तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा आपका अपना इंप्रूव होगा, ठीक है। क्योंकि जब ये चीज आप वीडियो में देख रहे हैं और यही कॉन्सेप्ट जब आप प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करेंगे तो कॉन्फिडेंस लेवल है ना थोड़ा सा हाई लेवल पे जाता है, क्योंकि जब हम खुद से टाइप करके कोड लिखते हैं तो उसकी बात ही अलग होती है, ठीक। चलिए तो बने रहिए और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye.